हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आप सभी सोच रहे होंगे कि ये मैं क्या दिखा रही हूँ आप सभी को। <laughs> तो दोस्तों, मैं किसी का ऑपरेशन करने वाली नहीं हूँ, पर हाँ मैं एक पौधे का ऑपरेशन तो करने वाली हूँ और आप सभी के साथ वो वीडियो शेयर कर रही हूँ मैं कि मैं क्या करने वाली हूँ। तो उसके लिए या तो आपको एक ब्लेड की ज़रूरत पड़ेगी या फिर चाकू। आप उसे अच्छे से चाकू को गर्म कर लीजिए और कैंची को आप अच्छे से सैनिटाइज कर लीजिए और एक आपको टेप की ज़रूरत पड़ेगी चिपकाने के लिए। तो आप एक टेप ले लीजिए, एक ब्लेड, एक चाकू या ब्लेड ले लीजिए और चाकू को देखिए मैं गरम कर की हूँ और इससे मैंने बहुत सारे चीज़ कट किए हैं तो इसमें ये काले पड़ गए हैं। तो इस तरह से आप ये सारी चीज़ों का इंतज़ाम करके अपने पास पहले से रख लीजिए। और उसके बाद आप देख ही रहे होंगे कि मैंने दो कटिंग ली है तो ये कटिंग किस चीज़ की है आप देख सकते हैं, ये गुड़हल की कटिंग है। तो समझ ही गए होंगे दोस्तों कि मैं क्या बताने वाली हूँ। तो आज मैं इसी गुड़हल के टॉपिक पे या किसी भी पौधे में आप किस तरह से एक पौधे में आप बहुत सारे फूल पा सकते हैं, तो वही आज मैं आप सभी को बताने वाली हूँ। तो वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये देखिए, ये मेरी एक गुड़हल के पेड़ हैं जिसमें कि दो कलर के फूल खिल के आते हैं, जिसे मैंने फ़र्स्ट टाइम ग्राफ्टिंग की थी। तो मेरे ग्राफ्टिंग सक्सेस हो गए थे और इसमें दो कलर के फूल आते हैं, एक पिंक कलर के खिलते हैं और एक ऑरेंज कलर के। तो मैं फ़र्स्ट टाइम ग्राफ्टिंग की थी तो ट्राई कर रही थी कि देखती हूँ ये मेरी ग्राफ्टिंग सक्सेस होते हैं या नहीं, तो ये सक्सेस हो गए। तो इसमें अभी दो कलर के ही फूल आते हैं, आप चाहें तो इसमें तीन चार कलर के भी ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। तो आज मैं फिर से एक पौधे में दो ग्राफ्टिंग करने वाली हूँ, दो कलर के, तो वो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। ऐसे मैंने एक और पौधे पे ग्राफ्टिंग की है, पर वो मैं आप सभी के साथ शेयर नहीं कर पाई, तो उसके रिज़ल्ट जब आएंगे तो मैं आप सभी के साथ शेयर ज़रूर करूँगी कि ग्राफ्टिंग मेरे सक्सेस हुए हैं या नहीं। तो इस पर बहुत अच्छे, मैं तो कंफ्यूज कर गई थी, मुझे खुद ही नहीं पता था कि इस पर मैंने ग्राफ्टिंग की है। जब इसमें दो कलर के फूल खिल के आने लगे तब मुझे पता चला कि मैंने तो ग्राफ्टिंग की थी। तो इसमें दो कलर के फूल आते हैं। तो इस तरह से आप अपने पौधे की ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। और आप देख रहे हैं जहाँ से ये ज्वाइंट दिख रहा है वहाँ से इसकी ग्राफ्टिंग की हुई है। तो गुड़हल पे आप बहुत ही आसानी से ग्राफ्टिंग कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं ये पहली बार ट्राई की थी, तो आप लोग इसे बहुत आसानी से किसी भी पौधे में आप कर सकते हैं बहुत इजीली। पर मैं गुड़हल में ही की थी कि देखती हूँ कि ये होते हैं या नहीं। अभी तक मैं किसी और पौधे पे ट्राई तो नहीं की हूँ, क्योंकि मैं बहुत सिंपल तरीके से गार्डनिंग करती हूँ, इसीलिए मुझे जो इजी लगता है मैं वही करती हूँ। तो ये देख सकते हैं कि इसमें ऑरेंज कलर में अभी बहुत सारे कलियाँ बनी हुई हैं, पर अभी बहुत सारे काले वाले कीड़े लग गए थे, इस वजह से बहुत सारी कलियाँ इसकी गिर भी गई थी और ठंड भी बहुत ज़्यादा थी। तो इसमें ऑरेंज वाले में आप देख सकते हैं बहुत कलियाँ बनी हुई हैं और पिंक वाले तो बहुत सारे खिल गए हैं और पिंक वाले गर्मियों में खिलते हैं। और जहाँ तक मैं बता दूँ, मेरे हर गमले में आप देख सकते हैं तुलसी के पौधे आपको ज़रूर दिखाई पड़ेंगे। और मैं इसे हटा भी नहीं सकती हूँ, छोड़ देती हूँ कि चलो इसी में चलेंगे, इसकी कटिंग मैं कर देती हूँ, पर उखाड़ के तो नहीं हटा पाती हूँ। और मैं दिखाती हूँ कि इसमें देखिए आप कि इसमें कलियाँ कितनी बनी हुई हैं। और मैं इसे छोटे से डब्बे में ही लगा के रखी हूँ। बस मैं ये है कि मैं इसमें लिक्विड खाद हमेशा ही देते रहती हूँ, सभी पौधे में मैं ज़्यादा करके लिक्विड खाद देती हूँ। इसे भी रिपोर्टिंग ही करना था, पर मैं रिपोर्ट नहीं कर पाई इसे। और ये देखिए, ये हैं रेड कलर के पूरे बड़े वाले जो गुड़हल खिलते हैं वो वाले हैं रेड कलर के। तो उस पर आज मैं ग्राफ्टिंग करके आप सभी को दिखाऊँगी। और इसमें मैं एक मेरे वाइट कलर के हाइब्रिड वाले गुड़हल हैं और एक पिंक कलर के हैं शायद, क्योंकि अभी उसमें फूल खिले नहीं थे तो समझ में नहीं आ रहा था कि कौन से कलर के मैंने लिए हैं। तो मैं दो कटिंग ली हूँ तो मैं बताती हूँ कि कौन कौन कैसे करते हैं। और देखिए चींटियाँ, अब भी से ही चींटियों का प्रकोप शुरू हो चुका है। सभी गमले में चींटियाँ इतनी नज़र आने लगी है कि बहुत दिक्कत हो रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि सारे पौधे को ये बर्बाद ही कर दे। तो देख सकते हैं आप चींटियाँ कितनी सारी चल रही हैं। तो आज मैं इस पर आपको ग्राफ्टिंग करके दिखाऊंगी कि कैसे ग्राफ्टिंग करते हैं। तो इसमें मैं दो जगह से ग्राफ्टिंग करूँगी। तो पहले मैं बता रही हूँ कि आप ब्लेड ले लीजिए, उसे अच्छे से सैनिटाइज कर लीजिए या फिर एक नया ब्लेड लीजिए और उससे आप इस तरह की छोटी छोटी कटिंग लीजिए। बहुत ज़्यादा मोटी कटिंग नहीं चलती है, छोटे कटिंग लेंगे तो वो बहुत आसानी से चल जाती है, इसीलिए आप छोटी कटिंग लीजिए। और ये टाइम बहुत अच्छा है आपकी ग्राफ्टिंग करने के लिए, तो इस टाइम पे आप ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। तो छोटी कटिंग लीजिए और ये देखिए इसके जो ऊपर वाले हिस्से हैं, यहाँ से आप उसको, मैं बता रही हूँ कि इसे कैसे, इसे थोड़े थोड़े से दोनों साइड से इसे छील देना है ताकि उसकी जो अंदर वाइट वाले भाग हैं वो कम से कम दिखाई पड़े। तो देखिए मैंने इसे कर लिया है और मैं दिखा रही हूँ आपको कि कैसे इसे कट करना है। तो इसे ऐसे करके आप ऊपर वाले भाग को तिरछा करके इसे ब्लेड से ये ज़्यादा करके ब्लेड से ही बहुत काफ़ी अच्छे से आप कर लेंगे। तो ये ब्लेड से इस तरह से आप उसे कट कर लीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं करनी है मतलब ऊपर के जो आपके ग्रीन वाले हिस्से होते हैं उसे आप हटा दीजिए। मैं आपको ठीक से दिखा पा रही हूँ या नहीं, आप समझ रहे हैं या नहीं, पता नहीं, क्योंकि इतने छोटे छोटे से कटिंग है तो बहुत अच्छे से दिख भी नहीं रहा है। मैं दिखाती हूँ एक कटिंग उठा के, देखिए कि इसमें कैसे कट लगे हैं। और इसमें उतनी ही बड़ी कट लगानी है, जितने बड़े कट आप इसमें लगाएँ, उतनी ही बड़ी कट आपको इस पौधे में भी लगानी है। तो आप इसके, इसमें जितने बड़े कट लगाएँ, उस हिसाब से आप इसकी पौधे में भी आप उसी टाइप से उसकी कटिंग करेंगे। तो पौधे की मैंने कटिंग भी इतनी ही बड़ी मैं कटिंग करूँगी पौधे में भी। तो दिखाती हूँ मैं कि कैसे मैं करूँगी। तो इसके मैं नाप ले रही हूँ कि ये कितनी बड़ी मतलब इतने बड़े आप उसमें पौधे में कट लगाएँ ताकि ये उसके अंदर जा सके और वहाँ पे ये उतने में ये फिट हो जाए, इस टाइप से मैं कटिंग करूँगी। तो दोस्तों मैंने कटिंग कर ली है और मैं वो वीडियो मिस कर गई। मैं, मुझे लगा कि वो वीडियो बन रही है पर वो वीडियो बनी ही नहीं, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। और देखिए कट हो गए हैं, तो इस तरह से आप तिरछा करके यहाँ भी कट लगा लीजिए, उसके स्किन से थोड़े से अंदर ब्लेड से आप कटिंग कर लीजिए। बहुत ज़्यादा कटिंग नहीं करनी क्योंकि आपकी कटिंग जितनी मोटी है उसी हिसाब से आप कटिंग करेंगे। तो इसमें अगर दो कटिंग लग जाते तो मैं इसी में लगा देती, पर दो नहीं लग रहा है तो मैं इसमें एक ही कटिंग लगाऊँगी। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि मैंने कैसे कट लगाया या तिरछा करके कट लगाया, जैसे मैंने उसमें छोटी ब्रांच में मैंने लगाया उसी टाइप से इसमें कट लगा के और इसके अंदर इसको डाल के और इसे टेप से बहुत टाइट से आपको इसे एकदम ऐसा पैक कर देना है कि इसमें पानी बिल्कुल भी ना जाए। तो इसे दबा के पूरी तरह से प्रेस करके आप टेप लीजिए और टेप अगर नहीं है तो आप प्लास्टिक पॉलीथीन से भी आप इसे कवर कर सकते हैं ताकि इसके अंदर पानी नहीं जा सके। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे अच्छे से पैक कर दिया है, पर मैं इसे अभी और अच्छे से पैक करूँगी। तो एक कटिंग तो मेरी लग गई है, इसे मैं लगा दी हूँ। तो इसी तरह से आप लगाइए। और देखिए मैं दिखा पा रही हूँ या नहीं, ठीक से दिख भी नहीं रहा है क्योंकि ऊपर साइड में पौधे के पत्ते आ जा रहे हैं और काफ़ी नज़दीक करने से ये दिख भी नहीं रहे हैं। तो इसमें जैसे मैंने किया है उसी तरह से आप ग्राफ्टिंग वहाँ से कीजिए जहाँ से कि अगर आप कभी अपने पौधे की कटिंग करते हैं ताकि वो ना कटे, थोड़ी नीचे ही ग्राफ्टिंग करें जब भी करें। ऊपर करने से ये होता है कि आप कटिंग करें पौधे से तो वो आपकी ग्राफ्टिंग पार्ट ही कट जाए। और ये देखिए, ये मैंने दूसरी वाली भी कर ली है। तो इस तरह से दोस्तों मैं बहुत सिंपल तरीके से आप सभी को ग्राफ्टिंग करना आज बताई हूँ और मैं आप सभी को दिखाई भी कि मैं एक पौधे में कर चुकी हूँ। तो ये वाली ग्राफ्टिंग अगर सक्सेस होती है तो मैं आप सभी को ज़रूर दिखाऊँगी। और देखिए दोस्तों, मैंने दोनों में कर ली है। तो दोस्तों, आज के लिए यही जानकारी थी कि आप अभी अपने पौधे पे ये ग्राफ्टिंग कर सकते हैं और एक पौधे में बहुत सारे कलर के फूल आप ले सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने पौधे में भी ग्राफ्टिंग कीजिए। और अगर आपको एक पौधे में बहुत सारे फूल चाहिए तो आप ऊपर से कट करके उसमें आप ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। वो भी मैं वीडियो किसी दिन बनाऊँगी तो आप सभी के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आप सभी को अगर अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। फिर मिलूँगी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और ये देखिए मैंने इसकी सारी कटिंग कर दी थी और इसमें नए नए ब्रांच भी निकलने स्टार्ट हो गए हैं। ये बहुत बड़े वाले उड़हल हैं जो कि काफ़ी घने खिलते हैं। तो मैं सोची चलो इसमें ही इस बार ग्राफ्टिंग करती हूँ, जबकि इसे मुझे गमले में लगाना था पर मैं इसे लगाई नहीं। सोची चलो ग्राफ्टिंग करती हूँ तो अब इसे मैं कुछ दिन तक तो बिल्कुल भी रिपोर्ट नहीं करूँगी, अभी मैं इसे इसी में छोड़ दूँगी। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ कोई नई टॉपिक के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग भी अपनी गार्डनिंग एंजॉय कीजिए। और आइए मैं दिखाती हूँ कि मेरे गार्डन में अभी कौन-कौन से फूल खिले हुए हैं। तो ये देखिए, अभी तो धूप नहीं निकल रही थी तो फूल बिल्कुल भी नहीं खिल रहे थे और अब धूप निकलनी शुरू हुई है तो थोड़े बहुत फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है। तो ये देखिए पिटूनिया पे भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग शुरू हो गई है और भी बहुत सारे फूल खिलने शुरू हो गए हैं। धूप बहुत तेज़ अब निकलनी शुरू हो गई है। पिटूनिया के ये देखिए कितने प्यारे से पर्पल कलर हैं। तो इस बार तो मैं लगा ही नहीं पाई सीजन के फूल क्योंकि धूप ही नहीं निकल रहे थे, जो है बस यही है। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलूँगी नई टॉपिक के साथ। लाइक ज़रूर कर दीजिएगा आप सभी, और नए हैं तो क्या बोलूँ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय।
अब फ्लावरिंग थोड़ी अच्छी हो रही है दोस्तों, देख सकते हैं कि फ्लावरिंग अब थोड़ी सी ठीक ठाक। अब तो बस ये फूल कुछ ही दिन के मेहमान हैं तो चल रहे हैं जितने दिन और अभी पौधे भी इतने घने घने से दिख रहे हैं। और ये देखिए, ये भी अब सूख ही रहे हैं। इसकी हालत तो खैर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, इसमें पानी भी मैं नहीं डाल पाई हूँ, क्योंकि धूप इतने तेज़ थे और पता ही नहीं चला था ये पूरा गमला कवर कर लिया है, ये इतना ज़्यादा फैल गया, ये गमले ही पूरे कवर कर लिए तो पता ही नहीं चल रहा था कि इसमें पानी है या नहीं है। तो इसमें मैं अभी पानी डालूँगी। और हाँ दोस्तों, ये देखिए, ये मैं एक गुड़हल के पौधे हैं जिसे कि मैं बोनसाई लुक देना चाह रही थी। तो ये देख सकते हैं इसके तने कितने मोटे हो गए हैं। तो मैं इसे सोच रही हूँ कि बोनसाई बना दूँ, पर इसे मैं प्लास्टिक पॉट में लगाई थी, वो भी टूटने लगे क्योंकि हमेशा धूप में ही रहते हैं। तो अब मैं सोच रही हूँ कि इसका क्या करूँ, बोनसाई रहने दूँ या फिर इसे गमले में शिफ्ट कर दूँ। तो देखती हूँ इसका क्या करना है। इसके रूट्स देखिए कितने अच्छे से निकल के बाहर आ गए हैं, क्योंकि ये दो साल हो गए हैं इसके और ये अभी इसी में लगे हुए हैं। तो देखती हूँ कि इसका क्या करना है। अभी तो फ़िलहाल नहीं सोच रही हूँ कि करूँगी, पर देखती हूँ क्योंकि इसमें रहने से अभी इसमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट नहीं हुई है, फूल भी नहीं खिल रहा है, जबकि लिक्विड खाद बाकी सारा कुछ मैं दे रही हूँ।